तो दोस्तो अगर आपके पास Redmi का डिवाइस है और Redmi का डिवाइस में MIUI 13 रन कर रहा है तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने मोबाइल के जितने भी इमेज है, वीडियो है, MP3 फाइल है, डॉक्मेंट है, अप्लिकेशन है, कैसे ये टोटल आप अपने मोबाइल में हाइट कर सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला है, तो दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखेगा, अंतक देखीगा, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, इमेज और वीडियो को कैसे आप करना है, गैलरी में चले जाना है, और गैलरी में जाने के बाद देख सकते हैं, यहाँ पे आपको काफी सारे फोल्डर देखने मिल जाएंगे, जैसे यह वीडियो को फोल्डर यहाँ पे मिल जाता है, स्क्रीन सॉट का फोल्डर यहाँ पे मिल जाता है, पिक्चर का साथ और को भी मैं यहां पे स्लेट ने बार नीक्ट ने से में रखिए आपको हाइड वॉलॉल ऑसन देखने को मिलेगा इस आइडются पे क्लिक कर देना है जैसे दोस्तों आप यहां पे औी क्लिक किजेगा तो जो फॉल्ड़र दिख रहा था इसके इमेज विडियो यहाँ पे height हो चुका है अगर आपको उस image को वापस लाना है तो simply आपको three dot पे click करना है three dot पे click करने के बाद आपको setting में जाना है और setting में जाने के बाद आपको यहाँ पे option देखने को मिलेगा view hidden album इस पे आपको click कर देना है इस पे जैसे दोस्तों आप यहाँ पे click किज़ेगा देख सकते हैं दोनों folder यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे अगर आपको यहाँ पे image देखना है आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर इसको unhide करना है तो unhide करने के लिए दोस्तों यहाँ पे unhide वाला option मिलेगा कर सकते हैं तो इसके लिए आपको फाइल मेनेजर में चले जाना है तो चलिए मैं यहाँ पर फाइल मेनेजर में जाओंगा और फाइल मेनेजर में जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर डाउलोड वाले पर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर देख सकते है यहाँ पर जो more वाला option मिलना है इस पर आपको click करना है और click करने बाद आपको make private वाला option देखने को मिलेगा तो इस make private वाले option पर आपको click कर देना है और click करने बाद आपको make private पर click कर देना और click करने बाद आपको set कर देना और सेट करने बाद आपको यहाँ पे पासवर्ट जेनरेट कर लेना है तो चलिए मैं यहाँ पे पासवर्ट को जेनरेट कर लेता हूँ और दुबारा फिर से यहाँ पे आपको पासवर्ट को डाल देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक करने बा मैं यहाँ पे अपना fingerprint डाल सकता हूँ या screen lock का password डाला है तो उस password को मैं यहाँ पे डालूँगा और जैसे मैं यहाँ पे password को डालता हूँ तो देख सकते हैं apk file यहाँ पे दिख जाएगा document दिख जाएगा तो इस परकार से आप इसको यहाँ पे hide कर सकते हैं चलिए मैं आपको यहाँ पे वीडियो भी दिखा देता हूँ कि वीडियो को कैसे आप यहाँ पे hide कर सकते हैं तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक वीडियो निकाल देता हूं जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एक वीडियो आपको यहाँ पे देखने कहों मिल जाएगा तो इस वीडियो को मुझे height करना है तो मैं क्या करूँगा इस पर टेप करके रखूँगा और इसको select कर लूँगा दे more पे जाँगा और more पे जाने मद make private पे click करूँगा और click करने बाद make private यहाँ पे कर दूँगा तो यह जो वीडियो है यहाँ से hide हो जाएगा और इसको निकालने के लिए फिरसे आपको इस परकार से scroll करना है और scroll करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे password को डाल देना है और जैस powiedział आप यहाँ पे password को डालेकर तो देख सकते है यह video भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा माल लिजे कि यह जो file है आपने height किया हुआ इसको unhight करने के लिए simply आपको यहाँ पर tap करके select कर लेना और select करने के बाद दोस्तों आपको remove वाला option देखने को मिलेगा तो इस remove वाले option पे click कर देना और click करने के बाद आपको जहाँ पे भी यह डालना है माल लिजे मुझे यहाँ पे डालना है internal पे internal पे यहाँ पे click करूँगा और DCM में click करूँगा और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ इसको paste कर दूँगा तो इसके लिए चलिए camera में ही मैं यहाँ पे select कर लेता हूँ कैमरे में सेलेट करने के बाद मैं यहाँ पे क्लिक करणूगा और जैसे यहाँ पे क्लिक करणूगा तो DCM में नह बेदिखने होगा शक्तक तो चाहुत ए जल्ए जब कलगा मैं डिक्षा देखा मघ तो क्या हुआ जब बताईएगा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर जरूप कर दिएगा